प्रश्च कर रहे हैं वरिष्ट पत्रकार और आज अखवार के राष्टिये बेरु प्रमुक संजे राईजी के साथ राहुल गांधी और मीडिया के बीच में भी दूंद चल रहा है उनका कहना है कि जो राष्टिये चैनल्स हैं या राष्टिये जो अखवार बगर हैं वो उस तरह से उनको प्रमोट या उनकी आतरा को नहीं दिखा रहे ह है और सोसल मीडिया में उनकी जो खबरें हैं जा रही है तो यह डाइरेक्ट जो है दोनों के बीच में क्या यह दूंद चल रहा है क्या इसी कोई बात है चुकि आप दिल्ली में हैं और दिल्ली मीडिया को देख रहे हैं कि देखे राहूल जब मेरी जो समझ है में उस्से समझ के रहा हूं मेडिय के उपर कि सब्सक्राइब काथ एकंठे節目 करते हैं तो राहूल dates मिडिय की समचार 시작tail उन चेनलों की तरफ इसारा करते हैं है है में और जहां तक प्रिंट मीडिया की बात है मेडिया को अगर राहूल दोश दे रहे है। यह उनकी प्रिंट मीडिया को लिखने से आज तक किसी ने रोका नहीं है, इलेक्टरोनिक मीडिया नहीं हो सकता है और जहां तक मेरी जानकारी है मैं कांग्रेज कॉंग्रेज बीट कवर करना वाले इलेक्ट्रोनिक मेडिया के पत्रकार जो है कि उन्होंने वहां के मेडिया डिपार्टमेंट में भी कई वार स्विकार किया एक उनकी computer को जो है, दबा दिया जाता है कोई भी सत्तादारी दल ह हुच हुआ ही राता है मेडिया और सरकार के लिए जो संबंध है वो कुत्ते बिल्ली जैसा होता है तो सरकार का प्रयास यही होता है कि उसके खिलाब खबरे न प्रसारित होने पाएं इसके पहले भी सरकारे करती थी यह पहली बार नहीं हो रहा है इसलिए सरकार अपना खुद का एक प्रसारण तंत्र बना करके रखती है जो आकाश्मारी और दोधर्शन सरकारी खबरें उधर रहती है लेकिन जो प्राइवेट मीडिया है मेरा ऐसा मनना है कि अगर आपकी बात में दम है और आप कुछ बात बोल रहें इक राष्टी अस्तर के नेता हैं तो आपकी बात को अगर हम नहीं चापेगे मीडिया नहीं चापेगा तो अखबार भीकेगा भी कैसे सवाल तो यही निश्पक्षता दिखनी चाहिए अगर मानलो वो पक्षपात होने का आरोप लगाते हैं जिस अखबार के उपर लगा रहे हैं वो अखबार भी उनकी खबर को 100% चापता ही चापता होगा इसमें तो कोई दोर आय नहीं है हो सकता है कि उनकी खबर किसी अंदर के पेज पर चली जाए इवें प्रधान मंत्री देश का प्रधान मंत्री जो होता है कभी-कभी उसकी खबर 12 नंबर पेज पर होती है तो खबर कौन सी कहां पर हो यह राहुल गांदी तो किसाइड नही है मैंगे खब्रस का ने तो मेरे शाब से उनका जो है सारे में कोई बहुत ज्यादा दम नहीं है और दूसमें क्वेस्टाब हो सकता है थोड़ा बहुत उनक्रोणिक मेडिया दिया अगर इतना अगर वहने तो उसे नहीं करना चाहिए मैं आप से जानागा यहना इतना बड़ा इवेंट हो रहा है कौन सा बहुत से चैनल है जो इन खबरों को दबा रहे हैं उनकी पॉलिसी होगी लेकिन मेरा यह मनना है कि अगर कोई चैनल या कोई अखबार अगर एक पक्षिय हो रहा है तो खुद अपनी विश्वशनीता के साथ खेलवार कर रहा है उसक से चैनल हो या अखबार हो इनके पाठकों और दर्शकों की संक्या सिमट कर रहा जाए ऐसे बहुत से चैनल है और अखबार है जिन्होंने किया और उसका भुक्तान भी करना पड़ा उनको जैसे कि कुछ सवाल जो प्रेस्वारता में राहुल गांदी उठा रहे हैं कुछ उद्योगपतियों को लेकर बाद में कुछ उद्योगपतियों ने उन सवालों का जवाब भी दिया अब उससे भी उसरों देके उद्योगपतियों को लेकर के जिस तरह से राहुल गांदी जो हमला कर रहे हैं मेरे हिसाब से उनको बंद करना चाहिए क्यों कि जिन उद्योग पतियों पर वो उंगली उठा रहे हैं उन उद्योग पतियों का निवेश्ट बहुत से ऐसी राज्यों में भी हुआ है जहां पर कॉंग्रेस की सरकार है उद्योग पतियों को खलनाय के रूप में अगर कोई भी राजनेता दिखा रहा है मेरा ऐसा मनना है कि यह उसके लिए अपने लिए भी उचित नहीं है इसके पहले भी जो सरकार थी या उसके पहले की जो सरकारे थी उद्योग पतियों की अपनी एक भूमिका होती है और दिल्ली का जो तंत्र आप देखेंगे जनता जब वोट दे देती है वोट देने के से नीती तयार की जाभी बजट आने वाला है बजट के पहले वित्मंत्री क्या कोई नया काम करने जा रही है सारे उद्योग जगत के लोगों से मिलना बिजनेस कारोबारियों से मिलना यह तो सरकार का काम है खाली दो लोगों को टार्गेट करके और उनके उपर अटेक करना यह मुझे नहीं लगता है कि यह राहूल जी यह काम जो कर रहे हैं मेरे इसाफ से गलत है तो क्या विराहूल गांधी के सवाल जो है क्या अचानक आठ साल में सभी सवाल आ गया है ना उसके पहले के भी सवाल हैं जिन पर वो कुछ रोसने नहीं डाल रहे हैं अब देखें उद्योग पतियों पर जो सवाल उठा होएं यह सवाल अगर उद्योग जगत की तरफ से हुए यह लोग उठाते गवाई हमारे साथ भेद भाव किया जा रहा है हमको ने तब वाद समझ में आती कोई राजनीतिक दल और भी देश के सबसे बड़े दो द्योग पती जो है जो करोड़ों और वो रूपय का विजिने सब उनका चल रहा है लाखों लोगों को रोजगा सीधा जो मीडिया पर आरोप लगा रहे हैं है तो उसके बारे में क्या कहेंगे यह कांग्रेस की मीडिया कर भी रहा है तो इसा आरोप लगाना नहीं चाहिए अपनी बात को से पेश करना चाहिए अपने क्रिया कलापों से की मीडिया लिखने के लिए मजबूर हो जाए मीडिया मैं आपको बताओं मीडिया किसी का बंद्वा या गुलाम नहीं है मैं अपना एक वेक्तीका तनुभब रहुल घंधी की खबर बंदु व면 या उसको एडिट कर देना यह भी नहीं और पी गाम करते हैं राहुम वाणदी को फुट के ऊफर लिए उठाने से बने अपने के दीपार्टमेंट को देखना्स jars अपने बात को मीडियों किस तरीके से पैश किया जा इस पाड़िवे लिए तक या उनके अध्या के मिडिया डिपार्टमेंट जो वो जो चेन्ट योनकी मीडिया डिपार्टमेंट देह रहे हैं क्या वह सी सभालों को नहीं उठा पा रहा है है क्यों छो हुए हैं उन्होंने अपना एक मीडिया का एलीड ग्रूप बनाया हुआ है उसी को साथ में लेकर के चल रहे हैं राहुल गांधी का अगर आज मैं बताओं मैं खुद इंटर्व्यू करना चाहूं तो मुझे नहीं मिलेगा उनके इर्द गेरे हुए लोग दूसरे पत्रकारों से सेटिंग किये हैं हम सेटिंग किसी से नहीं करते वाई हमको इंटर्व्यू चाहिए तो अगर आपको हम डिमांड कर रहे हैं तो आप उस दिमांड को पूरा की चा क्योंकि हम जो सवाल पूछेंगे हो सकता है कि उसके वज़े से उनकी नवपरी चली जा यह भी हो सकता है तो आपने कभी पहल की कि आप को इंटर्व्यू मिले उसके लिए आपने को पात्र वगर्द कई बार हमने प्रयास किया नहीं हुआ है क्यूंकि आप भी तो एक एक आप एक अखवार के राष्टी यह ब्यूरो पर मुक्त हैं दिली में बैठते हैं तो आप अगर पांश करेंगे तो जरूर मिलना चाहिए होना चाहिए लेकिन देंगे नहीं न क्या जवाब आया क्या जवाब आया पुछ जवाब नहीं आता है नो रिप्लाई वान वे कम्मिनिकेशन तो मीडिया से राहुल गांदी चाहते क्या है अब वो तो चाहते हैं कि उनका गुण काया जाए वह भी नहीं होगा संभव मैं इस रूप मे कैसे लिखा जाएके ला और क्या चाहते हों एक Meint mij कि उनकी यातरा की हरे चीछ को समें उसका क्या किए उनकी यातरा की कव्रेश तो होई रही है वह चाहते हैं कि पलंको डेखिए वह दिमाग में जो है वह मीडिया के ऊपर डाल रहे हैं और मैं अगर यह कहूं कि कांग्रेश कहीं ने कहीं डरी हुई है तो फिर गड़बड हो जाएगा अच्छा एक आखिरी सवाल कि प्रधान मंत्री मोदी को क्या इस तरह के सवालों के जवाब देने चाहिए कि विकार युवा जो है पकौरा तले और उसको राहुल गांदी एक पकौरा तलना है यह तो पकौड़े वाली बात बहुत पुरानी हो गई है अभी तो उठाया जा रहा है मेरे हिसाब से मोदी के काने का यह भाव नहीं था कि सब लोग पकौड़े तले उनका काना था कि स्वारोजगार की तरफ सब लोग बढ़े इसको उन्होंने पकड़ यही तो है मुद्घे मुद्धे विपक्ष के पाथ है नहीं यहिक वह जबान पकड़ते है असलिए मुद्धा अगर उठा करके और सही तरीके से राजनित की जाए तो जिस तरीके से आज विपक्ष दिख रहा है हुं विपक्ष के हिश्थिती किह सत्ता पक्षि के पुरवर्वर्टी मुद्दे को ही हुँ उना रहा है या वपस्ट की कमजोरियों का पूरा फाइदा स्थाह है ठीक है आपने लहक डिजटल के लिए उसके मैं निकाला उसके लिए आपका और नाश्कार है भन्नवाद टे कि है झाल झाल